नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel poojakidscare में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि जैसे ही बेबी सिक्स मंथ का होता है तो उसका पहला निवाला कैसा होना चाहिए ताकि बच्चा अच्छे से डाइजेस्ट करना सीख पाए और उसके लिए सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट कौन सा ऐसा आहार होता है, फूड होता है जो उसको स्टार्टिंग से हैबिट में लगाना चाहिए और अच्छे से उसको कोई भी प्रॉब्लम ना आए, इसकी कोई एलर्जी के सिम्टम्स भी दिखाई ना दे। तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो इसको ज़रूर लास्ट तक देखिएगा। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले उन सभी से रिक्वेस्ट है जो पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल के आइकन को दबा दीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे डेली आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन प्रतिदिन प्राप्त होते रहेंगे और आप सबसे पहले मेरे वीडियो को देख पाएंगे। चलिए फिर आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, क्या होता है कि जब बेबी सिक्स मंथ के होते हैं तो उनका जो फर्स्ट डाइट होना चाहिए वो कुछ होना चाहिए इस प्रकार से कि बच्चे को जल्दी से डाइजेस्ट हो जाए। बच्चे को किस प्रकार का खाना डाइजेस्ट होता है, वो होता है लिक्विडी। अगर आप किसी भी सब्जी की प्यूरी बनाकर देते हैं तो बच्चा काफ़ी इजीली उसको पचा लेता है। इसके साथ ही आप दलिया भी दे सकते हैं, उसको अच्छे से पीस के दलिया को और उसको खीर के जैसा बना के, स्मूदी के जैसा एकदम अच्छे से फाइन पतला होना चाहिए ताकि बच्चा अच्छे से खा पाए उसको और अच्छे से पचा पाए। तो इस तरीके की चीज़ आप दे सकते हैं। स्टार्टिंग में आपको सीरियल्स भी यूज़ कर सकते हैं आप, या तो चावल के सीरियल्स बना सकते हैं, दाल की बना सकते हैं, ये सारी चीज़ें दे सकते हैं। बहुत लोग दाल के पानी को देते हैं तो वो भी ठीक है, लेकिन दाल अगर अच्छे से पकी हुई है, घुटी हुई है, तो आप डायरेक्ट बच्चे को दाल भी खिला सकते हो। बच्चे को कोई एलर्जी भी नहीं होती और कोई परेशानी नहीं होती है। इससे बच्चे को ताकत मिलती है और काफ़ी पोषक तत्व भी बच्चे को मिल जाते हैं। जब बच्चा अच्छे से प्यूरी वगैरह खाने लग जाए, जब बच्चा सीरियल्स वगैरह पचाने लग जाए, तो फिर बच्चे को थोड़ा-थोड़ा आप दे सकते हो, सूप दे सकते हो, उसके बाद आप फ्रूट दे सकते हो। फ्रूट में जो फ्रूट ज़्यादा ईज़िली बच्चा उस समय, क्योंकि दांत नहीं होती हैं, तो बच्चे को उस समय भी आपको मैश करके ही खिलाना होगा। इसमें सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है केला। केला से बच्चे को अच्छे से फैट मिलता है, उसका जो वेट है वो अच्छे से पुट ऑन होता है। तो आप स्टार्टिंग में फ्रूट में केला देना स्टार्ट करिए, थोड़ा-थोड़ा करके। जो भी स्मूथ फ्रूट्स हैं वो दे सकते हैं, फ्रूट के जूसेस वगैरह भी दे सकते हैं बच्चे को, ये भी ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। तो स्टार्टिंग में जो है सिक्स मंथ के बेबीज़ को यही सारी चीज़ें जो है देना स्टार्ट करना चाहिए। और मेरी भी बेटी को मैंने स्टार्टिंग में यही सारी चीज़ें दी थी, जैसे दाल का पानी दिया था, उसको कोई प्रॉब्लम नहीं आई थी। जब उसको दाल के पानी से कोई प्रॉब्लम नहीं आई तो फिर मैंने रोटी बनाने के बाद जो ऊपर का लेयर होता है रोटी का, उसको निकाल के और उसमें घी लगा के दाल में अच्छे से मैश करके जब एकदम मैश हो गया तो वो भी मैंने खिलाना फिर स्टार्ट किया था।
इसके बाद दोस्तों धीरे धीरे बच्चे आलू वगैरह काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हैं, तो आलू को भी अच्छे से मैश करके एकदम थोड़ा सा लाइट नमक रख के आप खिला सकते हो, क्योंकि स्टार्टिंग में बच्चे को ना ज़्यादा मीठा खिलाना चाहिए ना ज़्यादा नमकीन खिलाना चाहिए, बहुत लिमिट में खिलाना चाहिए या फिर बहुत कम मात्रा में होगी तो ज़्यादा बेस्ट होता है। तो इस चीज़ का भी खास ख्याल रखना चाहिए, जिस हिसाब से आपका टेस्ट है नमक खाने का, बच्चे को ऐसी हैबिट नहीं होती है, तो बच्चे को एकदम कम लाइट नमक डाल के आप खिला सकते हो। तो आलू भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है छोटे बच्चों के लिए, 6 मंथ के बेबीज़ के लिए अच्छे से डाइजेस्ट कर लेते हैं, तो वो भी आपको ज़रूर देना चाहिए। और इस वीडियो में मैं ज़्यादा कुछ आपको नहीं बताऊंगी, क्योंकि ये सारी जो चीज़ें मैंने बताई हैं यही चीज़ें 6 Months के बच्चे को दी जाती है। इससे ज़्यादा जो है वो फिर 8 मंथ के बाद ही बच्चा जो है वो खा पाता है। तो 6 से 7 मंथ के बेबीज़ के लिए ये जो डाइट है वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट होती है। इससे आपको भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, बच्चे को पचाने में कोई दिक्कत नहीं होती, पोटी संबंधित भी कोई प्रॉब्लम से इन सब चीज़ों को खाने से नहीं होती है। तो ये वीडियो में आपको और भी कोई डिटेल चाहिए, इंफॉर्मेशन, तो आप ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसके आंसर आपको मिल जाएंगे। अगर आप कुछ पर्सनल टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे टॉपिक भी सजेस्ट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो आप दोस्तों में ज़रूर शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को दबा दीजिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों, टेक केयर, नमस्कार।